हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे GTU के क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। ये जो टॉपिक है वो UNIT NO. 3 में आता है, ठीक है। मतलब कि ये जो क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं वो UNIT NO. 3 ORGANIC CHEMISTRY 2, ठीक है। FATS AND OILS में देख रहे हैं कि FATS AND OILS का 2070 से लेके 2023 तक कितने क्वेश्चन पूछे गए वो सब यहाँ पे हम उसका सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक है। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है explain hydrogenation of oil with diagram, discuss significance and principle of acid value and saponification value, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है वो आप देख रहे हो कि Summer 19, 21, 23 एंड Winter-18, 22 में GTU में पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो principle एंड, uh, principle जो पूछा है acid and saponification value, ठीक है, वो क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, ठीक है। तो हम आज बात करेंगे hydrogenation of oil with diagram, ठीक है। तो पहले हम ये देखेंगे कि भाई हाइड्रोजिनेशन किसे बोलते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोजिनेशन मतलब क्या होता है कि जो Vegetable oil होता है उसको फैट में कन्वर्ट करना बाय एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। एडिशन, हाइड्रोजन का एडिशन करके आप Vegetable oil में से फैट बना रहे तो उसे हम बोलेंगे हाइड्रोजिनेशन, ठीक है। मतलब अनसैचुरेटेड ग्लिसराइड, अनसैचुरेटेड ग्लिसराइड मतलब ऑयल, ठीक है। उसमें जब हम हाइड्रोजन ऐड करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो सैचुरेटेड ग्लिसराइड मतलब कि यहाँ पे फैट का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। तो ऑयल में से फैट का formation with the help of hydrogenation process, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट स्टेप है जो ऑयल के मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो पहला जो हमारा स्टेप है वो है हमारा रिमूवल ऑफ फ्री एसिड, ठीक है। तो पहले आप ऑयल को वार्म कर लीजिए पैन, पैन में, उसके बाद उसको एनओएच के साथ ट्रीट कीजिए तो फ्री fatty acid न्यूट्रलाइज हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ब्लीच करना है, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑयल को एनिमल चारकोल के साथ ट्रीट करना पड़ेगा। उसके बाद ऑयल को फिल्टर करना पड़ेगा। उसके बाद उसका डिओ, डिओडीराइजिंग करना पड़ेगा। उस, उसमें क्या होता है कि जो ऑयल है उसको आप एक सुपर हीटेड स्टीम के साथ ट्रीट करते हो, ठीक है। उसके बाद उसका हाइड्रोजनेशन स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे जो ऑयल हमने प्योरीफाई किया, ठीक है, वो हम ले लेते हैं एक आयरन में, मतलब एक टैंक में, ठीक है। वो टैंक होता है हीटिंग जैकेट से, उसका ऊपर एक कवर होता है जो हीटिंग जैकेट होता है सराउंडेड, ठीक है। टैंक के सराउंडेड एक हीटिंग जैकेट होता है, उसमें हम ये ऑयल ले लेंगे, ठीक है। उसमें उसके बाद उसमें एक निकल जो होगा वो हम उसमें ऐड करेंगे। उसके बाद हम H two gas, hydrogen gas pass करेंगे। तो यहाँ पे हाइड्रोजनेशन तब तक होता रहे जब तक हमारा फैट बन ना जाए, ठीक है। और यही प्रोसेस हमको यहाँ पे हमने diagram में दिखाई है, ठीक है। ये diagram आपको कंपलसरी ड्रॉ करना रहेगा, ठीक है। पहले हमने क्या कर लिया है, टैंक में एक ऑयल डाल दिया है, उसके बाद हम यहाँ से निकल डालेंगे और यहाँ से हाइड्रोजन गैस पास करेंगे, ठीक है। तो हाइड्रोजन का टेम्परेचर बढ़ेगा, वैसे ही प्रोसेस जैसे जैसे हाइड्रोजन का सॉरी ऑयल का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे जो हाइड्रोजन गैस है, ठीक है, वो क्या होगा, बबल फॉर्म में यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है, एडेड किया गया है।
और ये प्रोसेस हाइड्रोजनेशन की तब तक होती रही थी जब तक ये ऑयल फैट में कन्वर्ट ना हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे ये टॉपिक हमारा ख़त्म होता है, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि भाई write down significance and principle of iodine number, ठीक है। ऑलरेडी हमने डिस्कस कर, कर रखा है, आप जाके देखिए, हमने वीडियो अपलोड कर दिया है तो आपको वीडियो ये मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा है describe the different reaction of fatty acid with example, जो 19 Winter Summer 22 में जीटी में पूछा गया है, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ है, हमारा वीडियो अपलोड है, आप देख लीजिए जाके, ठीक है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है, उसके बाद हमारा एक क्वेश्चन है कि भाई जो एनिमल फैट है सॉलिड होते हैं, why animal fat are solid and vegetable oil are liquid, justify with example. Winter 19 में ये GTU में पूछा गया है कि भाई एनिमल फैट सॉलिड क्यों होते हैं और Vegetable ऑयल लिक्विड क्यों होते हैं, example के साथ आप बताइए। तो एनिमल फैट जो होते हैं वो सैचुरेटेड fatty acid होते हैं और उसके पास हायर मेल्टिंग पॉइंट रहता है, और Vegetable ऑयल के पास अनसैचुरेटेड fatty acid रहते हैं और उसके पास जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो लो होता है, ठीक है। तो यही रीज़न है कि जो एनिमल फैट है वो सॉलिड में होता है और Vegetable ऑयल है वो लिक्विड में होता है, ठीक है। तो एनिमल फैट जो होते हैं सैचुरेटेड fatty acid उसमें ज़्यादा होते हैं, उसका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, ठीक है, और वो इसीलिए सॉलिड होते हैं। और example देखें तो बटर और Vegetable ऑयल में वो अनसैचुरेटेड fatty acid रहता है, लो, लोअर मेल्टिंग पॉइंट रहता है, इसी की वजह से वो लिक्विड रहता है। और यहाँ पे example है ऑलिव ऑयल, ठीक है। तो ये जस्टिफिकेशन हमने दे दिया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि what you dean, what you do, what do you mean by rancidity, explain with detail, ठीक है, एन example. तो Winter 19 में क्वेश्चन पूछा गया है जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, ठीक है। तो आप जाके वीडियो देख लीजिए, हमारे <clears throat> हमारे सारे वीडियो अपलोड है, ठीक है, थर्ड चैप्टर के, तो उसमें ये वीडियो भी अपलोड है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है हमारा write down significance and principle involve in the determination of RM value, acetyl value, ester value and iodine value, ठीक है। उसमें आपको सिग्निफिकेंस एंड principle लिखने जो हाँ Winter 19 सॉरी Summer 29 और 22 में पूछा गया है, ये भी हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, तो इसका भी वीडियो अपलोड है, तो आप जाके देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे इतने जो ये जो चैप्टर है ना उसमें से बहुत कम क्वेश्चन मतलब रिपीट होते, मतलब अलग अलग क्वेश्चन ज़्यादातर नहीं पूछते, रिपीट ही पूछे जाते हैं, तो बहुत कम क्वेश्चन है, छः ही क्वेश्चन है जो आज तक पूछे गए और आपको यही क्वेश्चन में से ही आगे एग्जाम में आएंगे, तो सब देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा थर्ड यूनिट जो है वो ख़त्म होता है, ठीक है। <clears throat> Thank you.